हेलो फ्रेंद्स कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं आज हाजिर हूँ एक नई सी यूनिक सी रेस्पी लेकर जो आपको बहुत ही पसंद आएगी हम समर्स में ठंड गर्मियों में इस परसली बहुत ठंडी सी चाहिए पकाना पसंद करते हैं तो बहुत जट करिए करें और जादा सज्टे करिए मैं इसी बनाने के दिलिए मैं एक पनाने राते हैं आक उन्यवान अचर्व सिर leg उनाते विए कढ़ाई और क्लाइम में डालूंगी तो चम्मज तेल रिफाइंड ओल है आप यह भी यूज कर सकते हैं लेकिन ऐसा ओल ना यूज करें जिसमें कोई अब इसमें एड कर देते हैं करीब दो तीन चम्मज पीशी हुई चीनी अपने टेस्ट कौने एड कर सकते हैं अब मैं इसमें एड कर रही हूं मिल्क पॉडर मैंने दो तीन चम्मज पॉडर यूज किया है तो आप इसकी भी कर सकते हैं कि अच्छे से मिक्स हो गई है और इसमें लगता है ब्राउन में तक पकाना जिसमें इसमें मीठी ची हो जाए और उनका फ्लावर एक मावे जैसे है निए फीट सा लगने लगे हाई फ्लेम पर हम करेंगे तो स्वहिया जल भी सकती है तो स्वहिया अच्छे से रोस्थ हो गई है और हमारा मिल्क पॉडर और सुगर पॉडर भी अच्छे से मेक्स हो गया है इसको हम एक बॉल में निकाल लेते हैं पॉडर अग्या क्मWh न को यंक बॉल में निकाल लेते हैं वह से में हम ने डालेंगे आधी स्मय में डालकर इसको अच्छे से पुरिस करेंगे भी चम्मर की हएक घंस दबा करो कि चम्मर करते देरा है और ऐसंस के करा halten लियर किया अब मैंने का्टोडी में दो तीन चम्मर को लिया हुआ है और इसमें मैं दो चम्मर से करिभ तो उसमें दिद्दादा है कस्टर्ड को mix कर रही हो और इसको में अच्छे से समूस सा पेश्ट मना कर त्यार करेंगे इसे इसमें कस्टर्ड मिक्स हो जाए ये वनीला इसफ्लाइवर का कस्टर्ड है आपको भी फ्लाइवर ले सकते हैं अब मैंने ग्यास पे रिखती है और कढ़ाई और कडाई में ने डाला है आधा लीटर दूद और इसमें मैं डाल रही हूँ 1-4 cup चीनी अब हमें चीनी को अच्छे से मिक्स करना है जिसे अच्छे से दूद और चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक झाले रहना है तो दूद में बॉइल आने लगा है अब हम तो देखे उन्हें फड़ा कस्ट्ड डाल दिया है और इसको मच्छे से मिक्स करेंगे गयास की फ्लेम को लो टू मीडियम रतना है बहुत ज़्दा हाई फ्लेम पर इसे यह नहीं पकाना है नहीं तो दूद्ध जल सकता है और दूद्ध जलने से हमारे कस्ट्ड का जो तो प्लाइची थे शुब्स नेहीं तो इसके सकते हैं यह यूज कर सकते हैं तो दूद्ध करणा हो गया है तो दिख रहा होगा कि भीना मवे की ही उडिवर कि उप लिभ ठीक हो दिख़ा होगा कढ़ाई में इसको लगाता चलाते वہए हम पकाएंगे दूद्ध अच्छे दूद को मुष्ट में डालते हैं जो हमने स्वही को प्रेस करके बाउल में रखा हुआ था उसमें सारे कस्टर्ड मिल्क को डाल देते हैं तो सारे Kustard को हमें डाल दिया है अब जो मैंने बचे तो मैंने उप्चा कर रखी थी इसके ऊपासे हम spread कर देते हैं प्ला देते हैं अःच है उपक बच्ची यिकुअ इसका पूरे फिला देंगे तो देखें सारे स्वएं को हमें इसके וपर डाल दिया हुए है अब आप यहां पर कुछ ड्राइफूर्ट भी यूज़ कर सकते हैं मैं आपको जो भी पसंद दें ड्राइफूर्ट आपके एड़ कर सकते हैं और एक अच्छी सी लेयर से वागी कि इसके उपर हुनी चाहिए बहुत कम ना ढालें फिर्वसमोटी सी लेयर डालना चाहिए अब मैं इसको करीब 2-3 घंटे के लिए फ्रीजर में रख दूँगी इसा अच्छे से चील हो गया हो जाए तो 2-3 घंटे बाद मैं इसको फ्रीजर से निकाला है यह अच्छे से चील है और यह जम गया है मैं आप और निकाल के दिखा रहे हूं एक पीस से देखिए बिलकुल लग रह और रहे ही है बना रहे है और जुद के लिए बाद मैं आप बिलकुल लग। रहे हैं आप तो प्रीजर